Hey everyone, welcome back to my channel. और आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो जिसमें मैं शेयर करूँगी 4th semester polymer का MCQ टाइप का question paper और उसके आंसर यानी कि solution भी आपको साथ के साथ मिलेगा। आपको पता है इस चैनल पे आपको MSc 1st sem से लेके 4th sem तक सभी नोट्स, सभी classes, important news, any update और आपके पेपर को सॉल्व भी कराया जाता है। तो आपको केमिस्ट्री रिलेटेड कोई भी हेल्प चाहिए तो आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हो। Without wasting our time polymer का पेपर स्टार्ट करते हैं। बाकी सभी का मैं शेयर कर चुकी हूँ और नेक्स्ट क्लासेस में भी शेयर हो जाएगा। आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हो, Instagram पे भी कर सकते हो या कमेंट भी कर सकते हो, तो उसका रिप्लाई भी आपको मिल जाता है। तो चलिए now we will started our topic MSc 4th semester MCQ type question paper of polymer. So हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। Which of the following phenols are able to novolac, यानी कि नोवालेक बनाने में जो आपकी मेनली यूज़ की जाती है वो कौन सी फिनॉल है, ठीक है। ये क्वेश्चंस बच्चों बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, बट आपको थ्योरी पढ़नी पड़ेगी। आपका डाउट होते हैं ना मैम थ्योरी का क्या ही करेंगे, MCQ पढ़ाइए, नहीं, हर एक जो क्वेश्चन है ना यहाँ पे वो आपका थ्योरेटिकल पार्ट से आया है, तो आपको कोई भी टेंशन रखने की ज़रूरत नहीं है। जब आप थ्योरी को थोड़ा डिटेल में पढ़ोगे, ये मैं बोल सकती हूँ, जब आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है तो आप बहुत ज़्यादा फोकस के साथ डिटेल के साथ नहीं भी करोगे तो भी पेपर अटैम्प्ट कर लोगे। बट जब MCQ टाइप आ रहा है तो आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी, आपको हर एक टॉपिक को थोड़ा डिटेल में जाके क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें जो आपका आंसर जाएगा वो जाएगा ortho para hydroxyl benzoyl alcohol के साथ। वैसे मैं solution भी आपके साथ शेयर करूंगी, बट ये डायरेक्ट मैंने करा रखा है कि इनमें से कौन सी फिनॉल नोवालेक बनाने में सक्षम होती है, ठीक है। सेकंड है आपका the name of the catalyst for the reaction, ठीक है, यानी कि जो रिएक्शन है आपकी इसमें कौन सा जो हम सॉरी कैटलिस्ट यूज़ करते हैं वो कौन सा होगा, तो परसल्फेट इसमें हम यूज़ कर दें, इसका आंसर आपका परसल्फेट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका जाएगा पैराशूट्स आर मेड ऑफ। ये क्वेश्चन आपको बहुत पहले और मैं बहुत सिंपली कराऊंगी कि नायलॉन से बने होते हैं। मैंने जब नायलॉन पढ़ाया है तो वहाँ पे ये टॉपिक डिस्कस किया है, तो देखो एक नंबर सीधा सीधा बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फायर रेसिस्टेंट पॉलीमर। तो हमेशा मेलामाइन प्लास्टिक जो होती है वो फायर रेसिस्टेंट होती है, तो ये टॉपिक भी आपका बहुत इजीली क्लियर हो जाएगा। Then polydispersity index for natural polymer, ठीक है, आंसर जाएगा 1 के साथ कि कितना होता है ये। जब पॉलीडिस्पर्सिटी आपको थ्योरी में मैंने कराई होगी तो ये पॉइंट वहाँ पे डिस्कस किए होंगे, ठीक है। तो पॉलीमर की आप एक बार प्लेलिस्ट भी देख लेना। अब क्वेश्चन नंबर 6 देखो, इसमें थोड़ा सा आपको फॉर्मूला से सॉल्व करना होगा। A polymer has the following molar mass distribution, ठीक है, यानी कि कोई पॉलीमर है उसके जो मोलर मास दिया हुआ है वो ऐसे दिया हुआ है कि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल 50 एंड 75 मोलर मास है इसका। तो हम क्या करेंगे, हमारा फॉर्मूला होता है M N is equal to Summation of N one M one, ठीक है, then summation of N one, तो एन वन एन टू तो आपके ये हैं, ठीक है, ये आपके एम वन एम टू है। इनकी वैल्यू जब आप फॉर्मूला में पुट करोगे N one M one plus M two N two then N one plus N two, तो आपका solution मिल जाएगा, ठीक है, और ये solution आपका ये होगा, ठीक है। आपको थोड़ा डाउट है तो आप इसे सॉल्व भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल देखो मैं यहाँ पे बता देती हूँ, जैसे कि एन वन कितना है फिफ्टी, मल्टीप्लाई एम वन कितना है five thousand, multiply N two seventy five, then multiply six thousand, ठीक है, देन फिफ्टी प्लस सेवेंटी फाइव। अब इसे सॉल्व करोगे तो आपको फिफ्टी सिक्स हंड्रेड मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इस फॉर्मूला से कर लेना, यहाँ से क्वेश्चन आपका एक से दो क्वेश्चन ज़रूर आएंगे तो सीधे सीधे आपके नंबर बन जाएंगे। तो ये क्वेश्चन इस साल के लिए भी आप प्रिपेयर कर लेना। Next question, polymer used in heart surgery, ठीक है, यानी कि कौन सा पॉलीमर जो कि हम हार्ट सर्जरी के यूज़ करते हैं, तो पॉलीयूरेथिन्स हम यूज़ करते हैं मेनली। नेक्स्ट मैं बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, नहीं तो आप एंड तक देखते देखते बोर हो जाओगे, और उतना बोर मुझे भी पता है कि आपको नहीं होना है, बट देखो जिन्हें मेहनत करनी है उनका केमिस्ट्री करोगे और बोर हो जाओ ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर ढूंढने में, आंसर पता करने में मज़ा आता है, अगर कोई बच्चा सच में पढ़ना चाहता है तो। बाकी तो टाइम पास करने वाले तो देखो किसी से भी बोर हो सकते हैं, उनका कोई जवाब नहीं है, राइट। या the reagent that is use for converting propylene to polypropylene, ठीक है, तो आंसर जाएगा T I C L four A L C two H five का होल थ्री। इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आपको नहीं रखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन आप डायरेक्टली याद भी कर सकते हो। Dacron is an example of none of above, ठीक है। Then condensation of caprolactam gives, तो नायलॉन सिक्स सिक्स देता है ये, नहीं सॉरी ये जाएगा आंसर नायलॉन सिक्स के साथ, not six six, it's nylon six, ठीक है। Then melamine plastic crockery is a copolymer of, तो एस सी एच और मेलामाइन इसका आंसर जाएगा। Then consider the following processing method for plastic, ठीक है, तो आंसर कैलेंडरिंग के साथ जाएगा, मतलब फोर्थ पॉइंट के साथ जाएगा, सॉरी नॉट कैलेंडरिंग, क्योंकि हम ट्रांसफर मोल्डिंग भी यूज़ करते हैं, एक्सट्रूशन भी करते हैं, थर्मो भी करते हैं और कैलेंडरिंग भी करते हैं, ठीक है। Next, the catalyst used in the preparation of polysiloxane, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आएगा। नेक्स्ट थिंग कि ये जो solution है कुछ मैंने किए हैं, बट मोस्टली मुझे बच्चे ने सॉल्व करके भेजे क्योंकि मेरे पास उतना टाइम नहीं था और उन्हें अर्जेंट में क्लास चाहिए थी, तो उन-, उन्होंने सॉल्व करके भेजे। तो अगर कोई क्वेश्चन आपको लगता है कि ये क्वेश्चन गलत है तो आप उसे करेक्ट भी कर सकते हो, क्योंकि ऐसा नहीं है कि इसमें हंड्रेड परसेंट ही एक्यूरेट है, क्योंकि कुछ बच्चों ने जैसे अभी ये क्वेश्चन उन्होंने गलत लगाया हुआ था, है ना, मैंने ये पहले नहीं करे हैं, जैसे उन्होंने ये लगाया हुआ बट मैंने ये लगाया है, तो वो चीज़ें मेंशन करती हैं क्योंकि वो स्टूडेंट ने क्लियर करके दिया है, ठीक है। तो वो चीज़ कोशिश रखना, वैसे काफ़ी हद तक ठीक है, बट मे बी कि कुछ मेरी नज़र से भी रह गया है क्योंकि मैंने चेक किया, बट कुछ मेरी नज़र से भी रह गया होगा क्योंकि मैंने खुद ने सॉल्व नहीं किए हैं, ठीक है। तो वो चीज़ आप ध्यान रखना।
तो पॉलीसिले सॉरी पॉलीसिलोक्सेन को बनाने में इस्तेमाल किया जाता है तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। Then which of the following a die is used, तो देखो मोल्डिंग में भी, इंजेक्शन में भी, एक्सट्रूजन में भी, सब में डाई यूज़ की जाती है, तो ऑल ऑफ अबव इसका आंसर आएगा। ये चारों प्रोसेस देखो जिसने करी होगी उसे एक सेकंड भी नहीं लगेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। Next point, the material use to silk in appearance, तो रेयॉन आंसर जाएगा। Next question, the chain length of silicone polymer can be controlled by adding M E three S I C L, ठीक है। नेक्स्ट या 17, to obtain Teflon the initiator use, तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड टेफ्लॉन को हम बनाने में यूज़ करते हैं फर्स्ट स्टेप में। Then silicone are called inorganic polymer due to the absence of carbon atom. Silicone को हम inorganic पॉलीमर क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें कार्बन नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना क्योंकि कार्बन आपका organic से कहीं ना कहीं बिलोंग करता है। How many types of plastic resins are there, तो आंसर 2 के साथ जाएगा, दो टाइप के ही होते हैं। During addition and polymerization the reaction proceed by addition reaction, है ना। सबसे पहले एडिशन होती है ना, क्योंकि क्या पूछा है, एडिशन पूछा है ना, तो एडिशन में एडिशन ही तो होगा, स्टेप ग्रोथ तो होगा नहीं। जेड एवरेज का फॉर्मूला ये आपका सीधा सीधा। बुलेट प्रूफ ग्लास किसके बने होते हैं, पी एम एम के, पी एम एम ए के, ठीक है। The non metal used in vulcanization of rubber, sulphur इसमें हमेशा यूज़ किया जाता है, ये पॉइंट मैंने बताया हुआ है आपको क्लासेस में। Which of the following reaction is not accompanied, sorry, accompanied by elimination of a product molecules, तो बोथ ऑफ अबव, यानी कि कंडेंसेशन भी यूज़ किया जाता है और एडिशन भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। देखो आप सोचोगे कि मैम हमने आपकी एक क्लास देखी कुछ नहीं हुआ, बट ये एक क्लास से कभी कुछ नहीं होगा, रेगुलर बेसिस पे देखोगे चीज़ों को क्लियर करोगे तो होगा। और अभी देखो आपके MCQ टाइप क्वेश्चन है, मैं बोल रही हूँ बहुत ज़्यादा मेहनत करना, एक तो आपको पहले से मेहनत करनी थी, ठीक है। अभी जो फोर्थ सेम के बच्चे आप मुझसे कनेक्ट हुए हो, अगर आप शायद अब से 2 महीने पहले हो जाती तो मैं आपको बहुत अच्छे से सिलेबस करा देती। तो आपको टाइम देना पड़ता है, चीज़ों को समझना पड़ता है, तब जाके आपको आंसर्स ठीक ठीक मिलते हैं और हर एक चीज़ ठीक से मिलती है। बाकी इट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Then next question is plastic bottles are manufactured by blow moulding, ठीक है। ब्लो मोल्डिंग के थ्रू हम वाटर बॉटल तैयार करते हैं। Which of the following product are made up of compression moulding, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक प्लग्स भी, पॉट हैंडल्स भी और डिनरवेयर प्लेट्स भी सभी के लिए यूज़ किया जाता है। Which of the following polymerization mechanism can be polymerise the styrene monomer, तो आंसर ऑल ऑफ अबव के साथ जाएगा। 28 या 29। Molecular mass of polymer are expressed as an average, है ना, क्योंकि फॉर्मूला क्या था, एन एवरेज से स्टार्ट था। Then the biodegradable polymer among the following, तो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर क्या है, हमेशा सेलुलोज याद रखना।
ठीक है। Orlon has a unit vinyl cyanide. Monomer of neoprene, sorry neoprene, answer जाएगा आपका C H two C C L C H C H two, ठीक है। Then the process of converting melting polymer into a film और sheet is known as none of above, ठीक है। Which of the following polymer does not fall with the configuration category, तो क्रॉस लिंक के साथ आंसर जाएगा। Preparing plastic formulation by mixing और ब्लेंडिंग पॉलीमर और additive to achieve desired characterization is compounding. अब आप सोचोगे मैम आप बहुत जल्दी करा रहे हो, अगर मैं जल्दी नहीं कराऊंगी बच्चे तो ये क्लास ना एक घंटे की हो जाएगी और मुझे भी पता है आपको भी इंटरेस्ट नहीं आएगा उतना करने में, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ थोड़ी स्पीड रखती हूँ, बाकी आपको समझ तो आ ही जाएगा, ठीक है। ये देखो बहुत पेपर होगा आपके पास, अब कोई भी एमएससी का करा रहा है ना तो उनसे एक बार ऐसे solution भी मांग लेते, बट मेरे पास आप आए हो, 5 से 10 दिन से इस क्लास की रिक्वेस्ट थी और मैं खुद थोड़ा लेट हो रही थी क्योंकि मैं, मेरे को टाइम उतना लाइक मैं नहीं मैनेज कर पा रही थी क्योंकि बहुत सारी चीज़ें करनी होती है, बट फिर भी आप सबकी नीड थी तो ENVIRONMENT का तो मैंने बहुत पहले शेयर कर दिया था, बट इस इनमें मुझे टाइम लग रहा था, बट आप सबकी नीड थी तो डेफिनेटली मुझे शेयर करना था कि हर एक बच्चे के पास वो पेपर है बट उसका solution नहीं है। कम से कम 10 बच्चों ने मुझे ये पेपर भेजा मेरे को व्हाट्सएप पे और उन्होंने कहा मैम प्लीज़ solution दे दो, ठीक है। तो आप सबके लिए ये क्लासेस शेयर हो रही है, आप कितना सपोर्ट करते हो, आप कितना आगे तक पहुंचाते हो, वो चीज़ है आप पे डिपेंड करती है, बट मैं अपना काम कर रही हूँ कि हर एक बच्चे को हेल्प मिल जाए, उससे आंसर पहुँच जाए, मेरे लिए उतना काफ़ी है, ठीक है। बहुत ज़्यादा कंटिन्यूसली मैं भी नहीं बोल पाऊँगी क्योंकि मैं क्लासेस में उतना कट नहीं लगाती हूँ, तो मे बी आपको थोड़ा सा वॉइस में चेंज देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैं कट नहीं करती हूँ क्लासेस को, एक बार में कोशिश रहती है कि एक ही बार में समझा दूँ। Which of the following polymer contains carbon carbon linkage, तो एडिशन पॉलीमर आ जाएगा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन जाता है, which of the following is not a stage of addition polymerization, तो रिक्रिस्टलाइन सॉरी रिक्रिस्टलाइजेशन इसकी प्रोसेस होगी, यानी कि क्या पूछना चाह रहा है, ज़रूरी नहीं है आप इंग्लिश में ही पढ़ो, आप हिंदी में भी पढ़ के समझ सकते हो अगर आपको नहीं समझ आ रहा कि बहु कलर बहु लक हम जो बनाते हैं उसमें कौन सा स्टेप नहीं है। देखो इनिशिएशन होता है, प्रोपेगेशन होता है, टर्मिनेशन होता है, है ना, मैंने पढ़ा है ना पॉलीमराइजेशन प्रोसेस में तीनों प्रोसेस होती है, बट रिक्रिस्टलाइजेशन नहीं होता है, ठीक है। Then next question, polyethylene two terephthalate belong to which class of synthetic polymer, तो पॉलीएस्टर से ये बिलोंग करता है। 38 या 39। Formylation of vinyl cyanide with peroxide catalyst is PAN, ठीक है, आंसर उसके साथ जाएगा। The process in which the casting material is forced into a mould, तो compression moulding. In how many steps mechanism of chain polymerization is carried, तो चेन पॉलीमराइजेशन कितनी स्टेप्स में होती है, 3। देखो इससे अभी ऊपर भी एक प्रोसेस था कि इनिशिएशन, प्रोपेगेशन और टर्मिनेशन, राइट। या next question, what is the minimum temperature allowed to give in the injection moulding process, तो 150 उसका टेम्परेचर होता है।
ये ऊपर हो चुके हैं, अब 39, सॉरी हमें 43 पे आना है। Which of the following is used to cool the die injection moulding, तो water. Next question, the correct name of following, तो पॉली आइसोब्यूटिलीन इसका नाम है, ठीक है। The structure of nylon 6, सीधा सीधा आपको पता है नाइलॉन 6 का स्ट्रक्चर ये है। The major product of following reaction, ठीक है, तो इसका आंसर, अच्छा ये सॉल्व नहीं किया, जो भी इसे देख रही हूँ इसका आंसर निकाल लेना बच्चों, एक्चुअली मैंने ये सॉल्व नहीं किया है, मैं सॉल्व करके इसको पिन कर दूंगी कमेंट सेक्शन में, ठीक है। Answer number 46। Then the polymer use for making contact lens, तो पॉलीमिथाइल मैथ सॉरी सॉरी पॉलीमिथाइल मैथाक्राइलेट। देखो जो भी बच्चे लेंस यूज़ करते हैं उन्हें पता होगा, होना चाहिए किसका बनता है, तो आज उन्हें आंसर मिल गया। Then on the basic of mode of formation polymer can be classified as addition और condensation. Second stage of addition polymerization is termination. देखो ये आंसर भी गलत है, सेकेंड स्टेज टर्मिनेशन ही प्रोपेगेशन होते हैं, ठीक है। Then low density polyethylene is an example of branched polymer. Property of recovering original shape after the removal of deforming strain is elasticity, ठीक है। Then which of the following is a branched polymer, तो low density polymer. Non sticky cookware plastic of made of Teflon, आपको पता होना चाहिए कि अभी आपके घर में जो यूज़ हो रहे हैं किसके यूज़ होते हैं वो बर्तन आजकल बहुत लेटेस्ट में चला हुआ है, तो टेफलॉन के बने होते हैं। Which of the following is a polyester fabric, तो ट्राइलिन, टेरिलीन बोल सकते हो। As the crystallinity increase the brittleness of polymer is increase. Name of the process, तो chain transfer. The catalyst used in coordination polymer, तो जिगलर नाटा कैटालाइसिस इसका यूज होता है। Then one of the characteristics of polymer is high elongation, है ना, खिंचाव बहुत होता है। Correct statement about silicone polymer is सभी टॉक्सिक लेस होता है, एबिलिटी टू रिपेल वाटर होता है, सिंथेटिक होता है। Which of the following can not initiate the chain reaction in polymerization of acrylonitrile, तो coordination. Then next question, which polymer can be found by using this monomer, तो nylon 6। Which of the following polymer have vinylic monomer unit, तो पॉलीस्टाइरीन, ठीक है। कमर्शियल नेम ऑफ पॉलीक्राइलोनेट, तो ऑरोलोन इसका आंसर आएगा, ठीक है। आइसोप्रीन का फॉर्मूला, आर्टिफिशियल पॉलीमर सभी होते हैं, पीवीसी भी, टेफ्लॉन भी और पॉलीथाइलिन भी। Vulcanization makes rubber more stiff, ठीक है। Polymer of glucose store by in animal in as a glycogen, glycogen, ठीक है।
Then example of natural polymer, silk, wool और डीएनए नेचुरल पॉलीमर क्या है, आप याद करना, सेम सेम क्वेश्चन भी रिपीट हो सकते हैं। Then which of the following monomer has highest reactivity toward cationic polymerization, तो vinyl ether. Then which of the following monomer are unstable for condensation polymerization, तो propanic acid ethanol. Next question, for the monodisperse polymer the number average molar mass and molar sorry and weight average molar mass MW is related as this. Then the process of heat, softening, molding, cooling or cooling or rigidness can be repeated with the plastic is thermoplastic, है ना। थर्मोप्लास्टिक के साथ हम उसे एक रूप से दूसरे रूप में चेंज कर सकते हैं। In addition polymerization monomer used is unsaturated compound. Plastic resins is used in paint, paint industries, ion exchanger. Thermoplastic resins are usually soluble in organic solvent. ठीक है। Then the formula given is a viscosity average, ठीक है, विस्कोसिटी का है। Then name the type of compound, तो साइनोएरिएटिक इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, या ये सेम ही क्वेश्चन है। Then plasticizers, the strength of plastic is increase, है ना। तो यानी कि प्लास्टिक में हम प्लास्टिसाइजर्स का यूज़ क्यों करते हैं, जिससे कि उनकी ताकत बढ़ जाए। Then Teflon has high melting point, aramides are aromatic polymer, phenol and formaldehyde are the monomer units of bakelite. Semi permeable membrane used to kidney dialysis is PVC. Among the following which one is found in RNA, तो आंसर जाएगा इसके साथ। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपका इसके साथ इसका आपका आंसर चला जाएगा, इसमें भी कोई डाउट नहीं होगा आपको। जैसे कि देखो डिस्पर sorry dispersity of a polymeric sample, तो आंसर जाएगा इसके साथ। देन ए फाइव लीटर, ये आपका देखो मतलब थोड़ा न्यूमेरिकल पोर्शन है, मैंने न्यूमेरिकल पॉलीमर में कराई नहीं है, कोशिश होगी नेक्स्ट टाइम कराऊंगी, क्योंकि अभी आप लोग कनेक्ट कर रहे हो, अभी तो मेरे पास भी उतना टाइम नहीं है और आपके पास भी नहीं होगा, बट आप देख लो यहाँ से। ठीक है, तो the strength of polymer increase with increase in molecular weight, है ना, इंक्रीज पे आंसर जाएगा। पॉलीएमाइड्स और polyester are examples of elastomers, right. Identify the type of polymer, sorry type of polymer या बहुलक के कौन से प्रकार है, तो ये ब्लॉक होगा शायद, या देन पॉलीएक्रिलेट, ये आप खुद से भी देख लो, डायरेक्ट आंसर इनके साथ ही है। आपको कोई डाउट हो बच्चा तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, ये आपके पेपर के solution मैंने आपको दे दिया। Which of the following is an example of synthetic polymer, dextran. The two monomer of synthetic of nylon 6.6। ठीक है, then name of this process, देखो इस प्रोसेस का नेम आपको मेंशन करना है, तो what you can tell this.
It is a initiation step. क्यों इनिशिएशन क्यों है? क्योंकि लास्ट में भी आपको फ्री रेडिकल फॉर्म मिल रहा है। ये बिल्कुल भी क्लियर नहीं है बच्चे, या ठीक है। तो अब मैं इस क्लास को एंड करती हूँ। आपके कोई भी डाउट हो आप मुझसे कमेंट कर देना, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लेना, Instagram पे कर लेना, एंड अदर के भी MCQ टाइप के क्वेश्चन आंसर आपको बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए आप इस क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके चैनल को छोड़ सकते हो। तो तब तक के लिए बाय बाय।